तो ये granular surface treated with primer जो है वहाँ पे अपने को 250 ग्राम टू 300 ग्राम पर स्क्वायर मीटर पे यूज़ करना रहता है टेक कोट। उसके बाद सीमेंट कंक्रीट पेवमेंट है, अगर उसके ऊपर अपन टेक कोट डाल रहे हैं तो वो अपना 300 ग्राम टू 350 ग्राम पर स्क्वायर मीटर के रिस्पेक्ट में अपन को देना रहता है, वो स्प्रे करना रहता है, ठीक है। अब ये देखिए, ये ब्यूटीमिनस मैकाडैम का जो है यहाँ पे ये अपने जो भी उसका टेस्टेज होते हैं उनका मैक्सिमम रिक्वायरमेंट जो है, मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है या मैक्सिमम रिक्वायरमेंट, वो सारे यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये थोड़ा सा क्या है, ये क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर ये सारे चीज़ आते हैं। तो हम बस एक बार इसको बस डिक्टेट कर देते हैं कि क्या क्या है। ग्रेन साइज एनालिसिस जो होता है वो अपना मैक्सिमम 5% पासिंग 0.075 माइक्रोन, मीन्स इसमें जो डस्ट है ना वो डस्ट बहुत कम रहना चाहिए, उसी के लिए ये चेक होता है। उसके बाद अपना पार्ट, पार्टिकल से शेप होता है, मतलब जो अपन यूज़ करते हैं एग्रीगेट, उसका शेप जो होता है वो combined flakiness and elongation index उसका चेक होता है, वो अपना मैक्सिमम 35% आना चाहिए। उसके बाद जो स्ट्रेंथ चेक करने के लिए लॉस एंजलिस एब्रेशन वैल्यू या इम्पैक्ट वैल्यू टेस्ट करते हैं। अगर लॉस एंजलिस एब्रेशन वैल्यू है तो उसमें अपन को 40% मैक्सिमम रहना चाहिए और एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू टेस्ट जो है वो 30% रहना चाहिए। उसके बाद ड्यूरेबिलिटी के लिए डिफरेंट टेस्ट हैं जो sodium, sodium sulphate, magnesium sulphate के टेस्ट होते हैं। इन सभी के जो है 5 साइकिल में मैक्सिमम 12% और मैक्सिमम 18% आना चाहिए। उसके बाद वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट है जो एग्रीगेट यूज़ कर रहे हैं तो उसका मैक्सिमम 2% वाटर एब्जॉर्प्शन रहना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। उसके बाद जो स्ट्रिपिंग होता है, जो स्ट्रिपिंग है, coating and stripping of bituminous aggregate, इसका मिनिमम रिटेंड कोटिंग 95% रहना चाहिए। उसके बाद वाटर सेंसिटिविटी जो है, रिटेंड टेंसाइल स्ट्रेंथ जिसको बोलते हैं, मिनिमम 80% होता है। उसके बाद अब यहाँ पे देखते हैं अपन ब्यूटीमिनियस मैकाडैम, ये अपना क्या है, ब्यूटीमिनियस मैकाडैम का भी बात कर रहे हैं यहाँ पे। देखिए इसमें तीन चीज़ होता है, एक ब्यूटीमिनियस मैकाडैम होता है, एक होता है डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम और एक होता है ब्यूटीमिनियस कंक्रीट। तीनों चीज़ अलग अलग होते हैं। ब्यूटीमिनियस मैकाडैम में क्या होता है, जो परसेंटेज ऑफ ब्यूटीमिन रहता है वो 3.3 टू 3.4% रहता है। वही अगर डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम है तो वहाँ पे ब्यूटीमिन कंटेंट जो है वो 4 टू 4.5% रहता है और ब्यूटीमिनियस कंक्रीट जो है वो अलग आ जाता है, जो कि अपन डीबीएम के ऊपर डालते हैं, उसको आगे अभी डिस्कस करेंगे। तो ब्यूटीमिनियस मैकाडैम का भी दो ग्रेडिंग होते हैं। ग्रेडिंग किस चीज़ के लिए होता है, लेयर, लेयर अपने को कितने का डालना है उसके अकॉर्डिंगली अपना ग्रेडिंग फिक्स होता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि नॉमिनल मैक्सिमम एग्रीगेट साइज, अगर हम ग्रेडिंग 1 का बात करें तो उसका नॉमिनल मैक्सिमम एग्रीगेट साइज जो होता है वो 40 एम एम होता है और ग्रेडिंग 1 के हेल्प से अपन 80 टू 100 एम एम का जो थिकनेस का डीबीएम लेइंग करना है तो उसके लिए अपन यूज़ करते हैं। और उसके बाद जो अपना ये दूसरा है कि जो ग्रेडिंग टू है, तो ग्रेडिंग टू में जो मैक्सिमम एग्रीगेट साइज होता है वो 19 एम एम होता है और उसमें जो हम यूज़, उसको जो लेयर यूज़, लेयर उससे डाल सकते हैं वो लेयर है 50 टू 75 एम एम, ठीक है। और इसी का यहाँ पे अपने को ग्रेडिंग दिया गया है, मीन्स, मीन्स जो अपना उसमें परसेंटेज ऑफ एग्रीगेट का जो साइज़ रहना चाहिए, किस साइज़ के एग्रीगेट कितना रहना चाहिए, उसको डिफाइन करने के लिए ये सारे सीव दिए हैं, सीव के अरेंजमेंट दिए गए हैं और ग्रेडिंग का जो है यहाँ पे ग्रेडिंग दिया गया है। तो ये आप देख सकते हैं। और लास्ट में आप देख सकते होंगे कि bituminous content percentage by mass of total mix, तो 3.3% रहना चाहिए अपना ग्रेडिंग वन का और ग्रेडिंग टू का 3.4% रहना चाहिए। टोटल मास का 3.4% ब्यूटीमिन और 3.3% ब्यूटीमिन रहना चाहिए, ठीक है। तो ये ब्यूटीमिनस मैकाडैम का था डिटेल्ड। अब आगे देखते हैं डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम। तो डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम के भी जो भी टेस्टेज होते हैं वो टेस्ट के यहाँ पे मैक्सिमम और मिनिमम क्राइटेरिया दिया है, तो ये सब आप यहाँ पे देख के समझ सकते हैं, ठीक है। ये कोई वो सिंपल सेम ही रहता है, थोड़ा बहुत का अंतर रहता है, ठीक है। तो हम इसको आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं जो कि यहाँ पे है जो इसमें फिलर यूज़ होता है। डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम में अपन सीमेंट या लाइम को यूज़ करते हैं एज अ फिलर। तो फिलर का भी होता है कुछ क्राइटेरिया, उसका भी ग्रेडिंग होता है। तो उस ग्रेडिंग यहाँ पे दिया है कि अपन वो 0.6 सीव लगाएंगे, फिर 0.3, फिर 0.075, और उसमें जो हम मटेरियल डालेंगे अपना फिलर तो 0.6 से 100% पासिंग होना चाहिए, 0.3 से 95 टू 100% परसेंट पासिंग होना चाहिए और 0.075 से 85 टू 100% पासिंग होना चाहिए। तो ऐसा अगर क्राइटेरिया मैच कर रहा है ग्रेडिंग क्राइटेरिया, तो अपन यूज़ कर सकते हैं उस फिलर को डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम के लिए। उसके बाद यहाँ भी क्या होता है, दो टाइप्स के होते हैं, मीन्स दो ग्रेडिंग होता है। ग्रेडिंग का क्या चीज़ पे डिपेंड करता है, तो ये हम आपको बता दिए हैं कि जो थिकनेस है लेयर का, लेयर का थिकनेस के ऊपर ये डिपेंड करता है कि अपन को कितने लेयर का थिकनेस का लेयर डालना है, उसी पे ये डिपेंड करता है। तो ये मेन इंपॉर्टेंट है, अपने को लेयर थिकनेस पे अपन डिसाइड करते हैं कि इसमें ग्रेडिंग वन या ग्रेडिंग टू यूज़ होता है। तो यहाँ भी देख सकते हैं कि 75 M M to hundred M M के लिए थिकनेस के लिए अपन ग्रेडिंग वन यूज़ करते हैं और 50 टू 75 एम एम के लिए अपन ग्रेडिंग टू यूज़ करते हैं। और ग्रेडिंग वन का जो नॉमिनल एग्रीगेट साइज़ है वो 37.5 एम एम है और ग्रेडिंग टू का जो है 26.5 एम एम है। और इन सभी का ग्रेडिंग डिटेल दिया गया है। और इसमें जो ब्यूटीमिन का कंटेंट है ग्रेडिंग वन में वो 4% है, जो कि नीचे आपको लास्ट में दिख रहा होगा। और जो bitumen content for grading two है वो 4.5% रहता है, ठीक है। अब इसके बाद जो है अपना डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम का ये requirement for dense grading bituminous macadam, तो ये सारा यहाँ पे ये टेस्टेज हैं, तो ये टेस्ट को तो आप देख के समझ सकते हैं इसमें जो भी है, है ना, इसमें अपन डिटेल में अभी नहीं चलेंगे। इसके बाद ये देखते हैं कि डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडैम में जो अपना वॉइड इन मिनरल एग्रीगेट रहता है, उनका ये डिटेल्स दिया गया है यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं यहाँ से। उसके बाद डेंस ब्यूटीमिनियस मैकाडेम का permissible variations in actual mix from the job mix formula. अगर अपना जो एक्चुअल मिक्स है और जॉब मिक्स फार्मूला जो है उसमें से जो वेरिएशंस हैं वो वेरिएशंस कितना परमिजेबल है, मीन्स कितने को अपन एक्सेप्ट कर सकते हैं, कितना टॉलरेट कर सकते हैं, तो ये सारे यहाँ पे दिया गया है, इसको आप देख सकते हैं और इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ब्यूटीमिनियस कंक्रीट है, ब्यूटीमिनियस कंक्रीट का बात कर लेते हैं। तो ब्यूटीमिनियस कंक्रीट में क्या होता है, इसमें भी ग्रेडिंग होता है, ग्रेडिंग वन और ग्रेडिंग टू, ठीक है। तो ग्रेडिंग वन जो है वो कितने एम एम के लिए है, फिफ्टी एम एम का अगर लेयर डालना है आपको ग्रेडिंग वन यूज़ करेंगे, और fifty to forty, thirty to forty M M का अगर लेयर डालना है तो वहाँ पे ग्रेडिंग टू यूज़ करेंगे। और ग्रेडिंग वन के लिए जो नॉमिनल एग्रीगेट साइज़ है वो नाइनटीन एम एम है, और ग्रेडिंग टू के लिए जो नॉमिनल मैक्सिमम साइज़ है वो थर्टीन पॉइंट टू एम एम है, ठीक है। उसके बाद जो लेयर थिकनेस है अपना, लेयर थिकनेस फिफ्टी एम एम रहना चाहिए ग्रेडिंग वन के लिए, और layer thickness thirty to forty M M रहना चाहिए ग्रेडिंग टू के लिए, ठीक है। इसके बाद जो है अपना यहाँ पे ग्रेडिंग चार्ट दिया गया है कि कितने परसेंटेज का पासिंग किस सीप से होना चाहिए, ये सारे दिए गए हैं। तो इससे आप अपना ग्रेडेशन कर सकते हैं। और जो ब्यूटीमिनियस कंटेंट है वो अपना ग्रेडिंग वन के लिए 5.2 परसेंट रहता है और ग्रेडिंग टू के लिए 5.4 परसेंट रहता है bituminous content in bituminous concrete, ठीक है। तो ये ब्यूटीमिनियस कंक्रीट का भी जो जॉब मिक्स, जो plant mix from the job mix formula जो अपन बनाते हैं और जो जॉब मिक्स फार्मूला मिलता है उसमें से कितने परसेंट का वेरिएशन एक्सेप्टेबल है वो देखने के लिए आपको ये टेबल नंबर 580 देखना रहता है और यहाँ पे ये दिया गया है, तो उसको आप पढ़ के आराम से देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये सरफेस ड्रेसिंग है, है ना। तो सरफेस ड्रेसिंग को अपन नहीं देखेंगे, अपन इसमें यहीं तक देखेंगे। और इसके बाद एक और आपको हम नेक्स्ट जो देंगे वो रहेगा अपना कंक्रीट पेमेंट के ऊपर, उसका सारे डिटेल्स देंगे, ठीक है। तो इसमें इतना ही।